Hey guys, welcome on our youtube channel teaching warrior. मेरा नाम है दीपिका और हम लोग कर रहे थे EVS के एमसीक्यूज। ठीक है, ये आपके रीट के पेपर में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। तो हम लोग शुरुआत करते हैं हमारे पहले question से। हमारा पहला question है, भारत की नवीनतम घोषित रामसर साइट है, तो ये है त्सोकर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स लद्दाख। ठीक है, यानी कि इसका सही हो जाएगा ए। ये इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना, ओके, क्योंकि ये नई बनी है। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन द्वारा वन्य जीव विषय को राज्य सूची से निकालकर समवर्ती सूची में डाल दिया गया है? तो ये है 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट। ये कब हुआ था? ये हुआ था 1976 में, ओके, और इसे हम कहते हैं मिनी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट। ठीक है, इस अमेंडमेंट को। नेक्स्ट है, देश का नवीनतम हाथी रिजर्व है, तो ये है सिंगपान हाथी रिजर्व नागालैंड, और ये 2018 में अधिसूचित किया गया। ठीक है, याद रख लेना। नेक्स्ट है, देश का प्रथम गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र है, तो ये है जटायु संरक्षण व प्रजनन केंद्र पिंजौर हरियाणा का। ओके, तो इसका सही कौन सा हो जाएगा? 3। अब देखते हैं नेक्स्ट, जंगली जानवरों की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण पर 13वां कोप शिखर सम्मेलन का शुभांकर है, तो ये था गोडावन। ओके, और गोडावन राज्य, राज्य पक्षी कब बना था? तो ये बना था 1981 में, याद रखना। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट question है हमारा, बाघ गणना 2018 के अनुसार देश में बाघों की संख्या है, तो देश में बाघों की संख्या है 2967। ओके, नेक्स्ट, गंगेय डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कब अधिसूचित किया गया? देखो ना, ध्यान देना, ये दिया है अधिसूचित किया गया, तो ये किया था 18 मई 2010 में। ठीक है, अब फिर ये बना कब था, ये बनी कब थी? तो ये 5 अक्टूबर नाइनटीन, सॉरी, नाइनटीन नहीं, टू थाउजेंड नाइन में क्या बनी थी, राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित कर दी गई थी। ठीक है, 2009 में घोषित की थी और 2010 में अधिसूचित की थी, और याद रख लेना 2008 में, ठीक है, 2008 में गंगा को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया था। नेक्स्ट है, टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से विख्यात हैं, तो ये है कैलाश सांखला। ठीक है, और इनकी दो बुक भी याद रखना, क्या है, टाइगर और रिटर्न टाइगर। नेक्स्ट है, दिवस को सुमेलित करना है। ठीक, तो चलिए सुमेलित करते हैं।
पहला है विश्व वानिकी दिवस, तो ये कब मनाते हैं? 21 मार्च को। विश्व जैव विविधता दिवस ये मनाते हैं 22 मई को। विश्व वन्य जीव दिवस तो ये मनाते हैं 3 मार्च को। और विश्व बाघ दिवस ये कब मनाते हैं? 29 जुलाई को। ठीक है, तो इसका कौन से, इसके सभी सही है जो कि सामने सामने दे रखे हैं। ठीक है, तो इसका देख लो कौन सा सही है, तो इसका जो सही है वो है 3। ठीक है, ये नेक्स्ट, वन्य जीव निधि यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का प्रतीक है, तो इसका प्रतीक कौन सा है? जॉइंट पांडा। ठीक है, नेक्स्ट, रेड डाटा बुक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखो ये लाल वर्णकधारी पादपों एवं प्रजातियों की सूची है, तो ऐसा नहीं है। ठीक है, यह उन वन्यजीव व वनस्पति प्रजातियों के संबंध में आंकड़ों, आंकड़ों को प्रस्तुत करती है जो कि विलोप या फिर संकटग्रस्त होते हैं, तो ये सही है। ठीक है, ये को-, ये जो रेड डाटा बुक है ये हमेशा उन जीव या फिर उन प्रजातियों को ही नोटिस करती है जो कि विलुप्त होने वाले हों। ठीक है, या फिर संकटग्रस्त हों। नेक्स्ट है, भारत के बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट हैं, तो देखो कौन कौन से हैं। पहला है पश्चिमी घाट और हिमालय, तो ये भी है, सुंदरलैंड भी है, इंडो बर्मा बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट ये भी है, यानी कि ये सभी हैं। नेक्स्ट है, देश में कुल कितने जैव मंडलीय क्षेत्र घोषित किए गए हैं? तो ये है कुल 18, याद रखना पड़ेगा। ठीक है, फिर है नेक्स्ट, आई यू सी एन की स्थापना कब हुई? तो ये हुई है 48 में। ठीक है, 1948 में हुई है और स्विट्जरलैंड में इसका क्या है? हेडक्वार्टर। नेक्स्ट, मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व देश के किस भाग में स्थित है? अब देखो कहाँ पे मन्नार की खाड़ी, तो ये कहाँ पे होगा? तमिलनाडु वाले क्षेत्र में, और तमिलनाडु वाले क्षेत्र में है तो कहाँ पे पड़ जाएगा? ये पड़ेगा भारत एवं श्रीलंका के मध्य समुद्री क्षेत्र में। जैसे कि ये है, यहाँ पर हमारा तमिलनाडु है, ठीक है, और यहाँ से क्या है, यहाँ से श्रीलंका है, तो ये इस जगह पड़ता है। ठीक है, नेक्स्ट, हमारे देश का राष्ट्रीय पशु है, तो हमारे देश का राष्ट्रीय पशु क्या है? सभी को पता है, चीता यानी कि बाघ। जैव विविधता का संबंध है, तो जैव विविधता का संबंध किससे है? ये प्रकृति से मिलने वाली सभी प्रकार की प्राणियों व पेड़ पौधों से। इसका सही कौन सा होगा? 3। नेक्स्ट दिया हमारा, राष्ट्रीय पशु बाघ के संरक्षण हेतु प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू किया गया? तो प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया था एक अप्रैल 1973 में। ओके, नेक्स्ट, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है हैरी नेशनल पार्क उत्तराखंड। ठीक है, इसे अब क्या बोलते हैं? Jim Corbett national park. देश में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में? तो ये कहाँ है? मध्य प्रदेश में। कुल कितने हैं? दस हैं। नेक्स्ट, संकटग्रस्त या विलुप्ति के कगार पर होती प्रजातियों व वन्य जीव प्रजातियों के नाम किस पुस्तक में लिखे जाते हैं? तो ये अभी हम लोगों ने किया था, रेड डाटा बुक में लिखे जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, डंडेली वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो ये याद रख लेना, ये है कर्नाटक में। ओके, तो इसका सही कौन सा हो गया? कर्नाटक, यानी कि D. Next, Jatayu nature park किस राज्य में स्थित है? तो ये है केरल में। Okay, next, penguin nature reserve स्थित है, तो ये कहाँ पर है? ये याद रखना दक्षिण अफ्रीका में। ये सभी क्वेश्चन फैक्ट वाले हैं तो ये याद ही करने पड़ेंगे। ओके, नेक्स्ट कौन सा है? अक्टूबर 2017 में पर्यावरण मंत्रालय द्वारा किस पशु को सर, सर्कसों में रखने के लिए मान्यता रद्द कर दी गई है? तो ये है हाथी। ओके, कौन सा होगा इसका सही? थ्री, यानी कि हाथी। नेक्स्ट है, विज्ञान जगत द्वारा धरती के किस प्राणी को शाश्वत जीव घोषित किया गया? तो ये है जल रीछ। Okay, next, Buxa tiger reserve Bharat के किस राज्य में स्थित है? तो ये किस राज्य में है? ये है पश्चिम बंगाल में। ओके, नेक्स्ट, वर्तमान में देश में कितने बाघ यानी कि टाइगर रिजर्व हैं? तो ये भी याद करने पड़ेंगे कितने हैं, पचास, और ये इंपॉर्टेंट भी है बहुत ज़्यादा। ठीक है, नेक्स्ट, भारत में विशिष्ट प्रकार के भौंकने वाले हिरण किस अभ्यारण्य में विचरण करते हैं? तो ये है उत्तर प्रदेश का दुधवा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, किस, एक मिनट, किस राष्ट्रीय उद्यान में सफ़ेद शेर पाए जाते हैं? तो कहाँ पर पाए जाते हैं? ये मिलते हैं बांधवगढ़ मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है हमारा, राजस्थान के अलावा गोडावन किस राज्य में पाया जाता है? तो ये कहाँ मिलेगा? पास में क्या है? गुजरात, गुजरात में। ठीक है, नेक्स्ट, 1992 में जैव विविधता संबंधी राष्ट्रीय संधि कहाँ स्वीकृत की गई? तो ये की गई थी रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में है ये। ठीक है, वर्तमान में भारत में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या है, तो इसकी कुल संख्या है 101।
बाघ गणना 2018 के अनुसार राजस्थान में बाघों की कुल संख्या है तो ये है 69। नेक्स्ट, अवली मेड़ी का महल एवं रावड़ा महल राज्य के किस वन्य जीव अभ्यारण्य की शोभा है? तो यह है मुकुंदरा हिल्स, ठीक है। नेक्स्ट, राजस्थान के किस वन्यजीव अभ्यारण्य में जंगली मुर्गे प्रसिद्ध हैं? तो ये है माउंट आबू, ठीक है, सिरोही में। नेक्स्ट, रामसर सम्मेलन जो कि ईरान में हुआ था द्वारा चिन्हित राजस्थान के अंतर्राष्ट्रीय महत्व के वन्यजीव आर्द्रभूमि परिस्थिति स्थलों में नाम बताए गए हैं। तो ये याद रख लेना, दो हैं, ठीक है। कहाँ कितने राजस्थान से? सिर्फ दो हैं, एक है सांवर झील और दूसरी है केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य। नेक्स्ट है, राजस्थान में भेड़ियों की संख्या में निरंतर कमी के चलते वन विभाग द्वारा राज्य में कहाँ भेड़िया प्रजनन केंद्र खोला गया है? तो ये भी याद रखना पड़ेगा, कहाँ पर खोला गया है? ये खोला गया है नाहरगढ़ में। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, राजस्थान राज्य के वृक्ष, राज्य पक्षी और राज्य जंतु क्रमशः हैं। तो कौन से? देखो सबसे पहले राज्य वृक्ष कौन सा है? खेजड़ी का, और पक्षी गोडावन, और फिर आता है जंतु यानी कि पशु चिंकारा। तो ए इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, गोडावन पर राष्ट्रीय टिकट कब जारी किया गया? तो ये किया गया था एक नवंबर 1980 को। ओके, नेक्स्ट है, गोडावन का विश्व का पहला कृत्रिम हैचिंग सेंटर बनाया गया है। तो ये बनाया गया है कहाँ पर? सबसे ज़्यादा कहाँ पे मिलती है गोडावन? ये मिलते हैं जैसलमेर में, तो रामदेवरा जैसलमेर, ठीक है। नेक्स्ट है, मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य मार्ग राजमार्ग में स्थित है? तो ये है एन एच फिफ्टी टू पर। नेक्स्ट है, राज्य में एग्जोटिन एग्जोटिक पार्क स्थित है। तो ये जो एग्जोटिक पार्क स्थित है ये है नाहरगढ़ जैव जैविक उद्यान में। ओके, नेक्स्ट है, क्वीन ऑफ रणथंभौर किसे कहते हैं? मछली, यानी कि ए, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, गौरैया दिवस कब मनाते हैं? विश्व गौरैया दिवस कब मनाते हैं? तो ये मनाते हैं 20 मार्च को। और इसके संरक्षण के हेतु जो वो दिया गया था स्लोगन, वो क्या था? वो था हर आंगन में चहके गौरैया। ये याद रख लें, ठीक है। Thank you for watching.